फिलहाल के मार्केट के हिसाब से अगर देखो ना तो पंद्रह हजार रुपए के अंदर कोई फोन ऐसा मिल जाए कि यार जिसको आप इजीली रिकमेंड कर पाओ बहुत ही मुश्किल है। लेकिन यहां पे आ जाता है अपने पास POCO M4 Pro 4G। इसको यूज करते हुए यार सात दिन से ज्यादा हो चुके हैं। आज की वीडियो में फुल टू आपको इसका बताऊंगा ना क्यों मुझे ये मेरे हिसाब से पंद्रह हजार रुपए के अंदर फिलहाल अगर आप देखोगे ना लेटेस्ट स्मार्टफोन में मुझे ये काफी ज्यादा अच्छा लगा है। मतलब पूरी चीज ओवरऑल आपको बैलेंस देखने को मिलती है। अगर आपको फाइव जी नहीं चाहिए, फाइव जी चाहिए तो वो ये चीज आपको नहीं दे पाएगा। लेकिन अगर आप फाइव जी अभी नहीं चाहते हो लेकिन चाहते हो एक अच्छा बिल्ड वाला फोन, ओवरऑल एक बैलेंस चीज सब चीज होनी चाहिए, तो I think Poco M4 Pro 4G ये जो है आपके लिए काफी अच्छा हो सकता है। क्या है पूरी आपको बताता हूं आज की वीडियो में। उससे पहले बस इतनी सी रिक्वेस्ट रहती है, रेड वाला बटन अगर आपको नीचे दिख रहा है तो उसको दबा दिया करिए, और अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी कतई सी भी पसंद आ जाती है किसी भी पॉइंट पे तो वो लाइक वाले बटन को भी बिट कर दो यार, बस इतना सा मेरी रिक्वेस्ट रहती है। सबसे बस चीज ये है ना कि यार इसका डिजाइन देखो, बैक से आपको मैं ब्लैक वाला वेरिएंट अगर बोलूंगा तो मैं रिकमेंड नहीं करता हूं क्योंकि ये शाइनी और स्मचेस वाला आपको देखने को मिलता है। बैक से देखोगे प्लास्टिक आपको देखने को मिलेगा, लेकिन ये शाइनी वाली है, और मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि यार ब्लू वाला ले लो या येलो वाला मिल जाए तो वो वाला ले लो, क्योंकि यार वो दोनों मैट फिनिश के साथ आते हैं। ब्लैक वाले के साथ समस्या है शाइनी होने के कारण ना फिंगरप्रिंट स्मचेस आते हैं, और इसके अंदर जो हेयर लाइन वाले स्क्रैचेस हैं बहुत जल्दी आ गए हैं, मेरे में ऑलरेडी आ गए हैं, जबकि मैं कवर लगा के भी यूज कर रहा हूं। ये एक थोड़ी सी इशू आपके लिए हो सकती है, इसलिए ब्लैक वाला मत लेना। बाकी कैमरा मॉडल तो देखो मुझे पर्सनली काफी ज्यादा पसंद आया है, लेकिन मैंने पुरानी वीडियो में देखा है कुछ लोगों का कंसर्न था कि यार टूट सकता है ये गिलास है, तो मे बी हाँ यार टूट सकता है अगर आप मिस हैंडल ज्यादा करो, अगर गिरे हो रहे, क्योंकि बड़ा एरिया है गिलास का तो वो चांसेस हो सकते हैं। लेकिन अभी एक बार गिरा है मेरे हाथ से, अभी तक देखो बस नीचे स्क्रैच आया है, टूटा वगैरह तो नहीं है, तो वो चीज एक आपको देखने को मिलती है। लेकिन यार लुक क्लासी काफी मस्त यहाँ पे पोको का आपको देखने को मिलेगा। और ये फोन ना वन हैंड यूजेस वाला है, बहुत ही हल्का है और बहुत ही छोटा टाइप का आपको मिलता है, चिंटू मिंटू सा है। अब मेरे हाथ में तो यार एकदम छोटा लगता है, लेकिन हाथ में फिट हो जाता है। वन हैंड से आप बहुत ही आराम से इसको पूरा दिन यूज कर लो, कोई भी आपको इशू नहीं आएगा। मिडिल फ्रेम इसका आपको यार फ्लैट एजेस वाला थोड़ा सा नई फील लेके आता है, वो देखने के लिए मिल जाता है। ओवरऑल बिल्ड एंड डिजाइन मुझे काफी ज्यादा सही लगा है। बस यार ब्लैक वाला मत लेना, थोड़ा सा आपके लिए यार बेटर रहेगा, इतना ही मैं कह सकता हूं। बाकी three point five M M jack आपको मिल जाएगा, I R blaster भी इसके अंदर देखने के लिए मिल जाता है, इवन डुअल स्टूडियो स्पीकर का भी सपोर्ट है, एंड साउंड क्वालिटी भी काफी अच्छी आपको देखने को मिल जाती है। I mean single speaker से बेटर देखने को मिलेगी, लेकिन हाँ डुअल स्पीकर बहुत ज्यादा लाउड वाला नहीं है, ठीक आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। उसके अलावा जो हैप्टिक्स वगैरह का भी इंप्लीमेंटेशन है बहुत ही सही मिलता है, टाइपिंग वगैरह करो या अलग अलग जो इंप्लीमेंटेशन है जो वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज में, वो भी इसके अंदर बहुत ही सही आपको देखने को मिल जाएगा। बेसिक्स यार पोको रेडमी में आपको काफी सही देखने को मिल जाते हैं। इवन इसके अंदर डेडिकेटेड सिम स्लॉट का भी सपोर्ट मिल जाता है, तो वो भी आप दो सिम के साथ एक मेमोरी कार्ड को आराम से लगा सकते हो। इवन ये फोर जी प्लस को भी सपोर्ट करता है। आप देखो फाइव जी स्मार्टफोन नहीं है, लेकिन फोर जी प्लस के नेटवर्क्स बहुत ही अच्छे वाले आपको इसके अंदर देखने के लिए मिल जाते हैं। यूएफएस 2.2 की स्टोरेज मिलती है। अब प्रोसेसर अंदर दिया हुआ है वही MediaTek Helio G96, use तो आपने कई बार करा हुआ है, 12 नैनोमीटर बेस्ड है। अब ये परफॉर्मेंस वाला आप प्रोसेसर जो है ना थोड़ा सा ज्यादा देखने को मिलता है, चाहे अगर आपको एंटुतु स्कोर दिखाऊं, गीकबेंच स्कोर दिखाऊं, इवन सीपीयू थ्रॉटलिंग देख लो, थ्रॉटल थोड़ा बहुत होता है, लेकिन इतना डे टू डे यूजेस में कोई फर्क नहीं पड़ता है।
अगर आप देखोगे तो स्कोर्स वगैरह बहुत ही सही आ जाता है। सेम चीज मैं अगर बताऊं आपको डे टू डे यूजेस में भी यार फिलहाल बहुत ही मक्खन वाला स्मूथ आपको देखने को मिलेगा। मतलब सात दिन में मैंने यूज किया, हल्के फुल्के वाले जो जिटर्स वगैरह, हल्के फुल्के हिकअप्स जो है वो नॉर्मल है, पंद्रह हजार रुपए वाले फोन में आपको वो देखने को मिल ही जाएंगे। लेकिन ओवरऑल यार स्मूथनेस बहुत ही सही लगी है। चाहे मैं ऐप ओपनिंग में भी दिखा दूं या ट्विटर पे स्क्रॉलिंग करके दिखा दूं, इंस्टाग्राम पे चला दूं या एकदम इंस्टेंटली स्विच करूं ऐप्स के बिटवीन में भी, तब भी यार मुझे बहुत ही स्मूथ यहां पे लगा है। ओवरऑल यार ये Poco smartphone day to day वाले यूजेस में तो आपको कोई भी इशू नहीं देने वाला है, आपके हल्के वाले काम आराम से कर देगा। इवन अगर आप हैवी टास्क में भी जाते हो ना तो जी नाइनटी सिक्स है काफी केपेबल और काम आपका आराम से कर देता है। यहीं पे अगर गेमिंग भी आप 40 एफपीएस में bgmi के अंदर खेल सकते हो और लॉन्ग टर्म भी आप आराम से खेल पाओगे, कोई सडन फ्रेम ड्रॉप आपको इसके अंदर नहीं देखने को मिलता है। लेकिन हाँ, थोड़ी सी हीट जरूर से हो जाएगा अगर आप लॉन्गर एक आर एक आर प्लस के लिए खेलते हो, 42 43 तक चला जाता है। ये एक अच्छी चीज है कि बहुत ज्यादा आपको फील नहीं होगा क्योंकि कैमरा मॉड्यूल ग्लास टाइप का है, तो इस तरीके से होल्ड करते हो तो मुझे इतना कोई फील हुआ नहीं। हालांकि हाँ, टेम्परेचर थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है, ये यार 12 नैनोमीटर पुराना थोड़ा प्रोसेसर है, वो थोड़ा सा हीट देता है, लेकिन ऐसे डे टू डे वाले में आपको कोई भी समस्या नहीं आएगी, अच्छे से चलता हुआ आपको मिलेगा एंड परफॉर्मेंस भी आपकी अच्छी तरीके से कर देगा। हालांकि यार यहाँ पे सॉफ्टवेयर जो MIUI 13 देखने को मिलती है, एंड्रॉइड 11 बेस्ड ही अभी तक है, 12 का अपडेट नहीं आया है। एक चीज मैं जरूर से कहूंगा, इस बार ना जो MIUI है 13 वाली खास करके, इसको काफी अच्छा ना यहाँ पे क्लीन करा हुआ है। साथ ही साथ इसकी जो ऑप्टिमाइजेशन है वो भी काफी बेटर करी हुई है। इसके एनिमेशन वगैरह भी देखोगे तो स्मूदर हो चुके हैं और काफी क्विकली ओपन होता है। ना कंट्रोल सेंटर वगैरह में पहले जो कितने लैग्स वगैरह देखने को मिलते थे, अभी तक एक भी बार ये चीज मेरे साथ नहीं हुई है कि कंट्रोल सेंटर कहीं अटका हो या एकदम लैग आ रहा हो, मतलब स्मूथ हो चुकी है MIUI, इतना मैं जरूर से कहूंगा। बग्स वगैरह थोड़े बहुत कहीं आपको मिल जाएंगे, जैसे लैंडस्केप मोड में मैंने कंट्रोल सेंटर नीचे किया ना थोड़ा सा अटक रहा था, वो चीज थोड़ी बहुत हल्की फुल्की कहीं कहीं यार किसी हर फोन में आपको देखने को मिल जाती है, लेकिन एज सच कोई मेजर वाला इशू आपको पंगा जो MIUI के साथ आपको बिल्कुल नहीं मिलेगा। एंड क्लीन हो चुके हैं, ब्लोटवेयर बहुत ही कम देखने को मिलते हैं, तो वो भी चीज मैं कहूंगा एक काफी बेटर मिलती है। हालांकि एंड्रॉइड 12 होता तो थोड़ा मजा आ जाता। बाकी हाँ, गूगल डायलर इसके अंदर आपको मिल जाएगा, तो गूगल वाली आंटी जी बोल देंगी जरूर से कि कॉल रिकॉर्डिंग शुरू हो चुकी है। बाकी ओवरऑल MIUI या परफॉर्मेंस वाइज मैं कहूंगा तो फोन आपको बहुत ही सही देखने को मिल जाता है। उसी के अलावा यहाँ पे अगर मैं बैटरी की बात करूं, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिल जाती है। अब देखो यार, एक चीज मैंने जरूर से नोटिस किया कि थोड़ा सा आइडल ड्रेन इसके अंदर जरूर मिलता है। रात में मैंने यार इसको नेट ऑफ करके रखा है और सुबह देखता हूं ना पांच से छह परसेंट के अराउंड ऑटोमेटिकली बैटरी यहाँ पे गिर गई थी, तो I think उस पर थोड़ी सी अपडेट की जरूरत है फिक्स होने की। हालांकि अगर मैं डे टू डे यूजेस की बात करूंगा तो मुझे सिक्स से सेवन आवर के बिटवीन का यहाँ पे बैटरी बैकअप देखने को मिल गया है, जो कि मैं कहूंगा यार इस प्रोसेसर के हिसाब से जो परफॉर्मेंस सेंट्रिक वाला है उसके हिसाब से अच्छा आपको देखने को मिल जाता है। तो ईजिली आप सेवन आवर प्लस का बैटरी बैकअप निकाल पाओगे अगर आप ज्यादा कोई हैवी गेमिंग वगैरह नहीं करते हो। नॉर्मल यूजेस में आप सात आवर प्लस का बैटरी बैकअप बहुत ही ईजिली एक्सपेक्ट कर सकते हो। साथ ही साथ चार्जिंग इस बार मैं जरूर से कहूंगा कि पोको रेडमी ने फिक्स करी है, थर्टी थ्री what की चार्जिंग मिलती है और एक घंटा पांच मिनट के अराउंड मेरा ये फुल चार्ज हो जाता है। वो भी मैं कहूंगा बहुत ही बेटर चीज यहां पे कर दी गई है। और सबसे मस्त चीज मुझे इसकी क्या लगी है वो है डिस्प्ले। भाई यार डिस्प्ले काफी मस्त देखने को मिल जाती है, सिक्स पॉइंट फोर थ्री इंच की नाइंटी हर्ट्ज की डिस्प्ले देखने के लिए आपको यहां पे मिलेगी।
एमोलेड है, गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन है, थाउजेंड निट्स तक की आपको इसकी पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। आउटडोर विजिबिलिटी में तो आपको कोई भी पंगा नहीं रहेगा, बहुत ही इजीली हर कंडीशन में डायरेक्ट सनलाइट में भी ये विजिबल हो जाता है। हालांकि अगर मैं पिक्चर क्वालिटी की बात करूंगा तो यहाँ पे थोड़ी सी ट्यूनिंग चेंज करी है, थोड़ी सी कॉन्ट्रास्टी, थोड़े से सैचुरेटेड कलर्स आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। पंची साइड में है और डिटेल्स वगैरह भी ठीक आपको देखने को मिल जाती है। डीप्स ब्लैक्स भी काफी अच्छे इसके एमोलेड के निकल के आते हैं। ओवरऑल यार डिस्प्ले क्वालिटी यहाँ पे आपको बहुत ही मस्त देखने को मिल जाएगी, निराश नहीं करता है उस मामले में यार रेडमी या पोको आपको अच्छी डिस्प्ले क्वालिटी देता है। वाइड वन एल वन का सर्टिफिकेट वगैरह भी आपको मिल जाता है, तो नेटफ्लिक्स हो गया या प्राइम वीडियो हो गया, वहां पे आप फुल एचडी में स्ट्रीमिंग कर सकते हो। हालांकि एचडीआर वीडियो का सपोर्ट आपको इसके अंदर नहीं देखने को मिलेगा और टू के तक आप वीडियो वगैरह को स्ट्रीम यूट्यूब के अंदर कर पाओगे। और चिन या बेजल्स की भी बात करूंगा तो वो भी काफी पतले आपको देखने को मिल जाते हैं। तो ओवरऑल पंद्रह हजार के प्राइसिंग के हिसाब से डिस्प्ले एक नंबर आपको देखने के लिए मिल जाती है। और एमोलेड दी है, लेकिन यार इसके अंदर आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है। क्विक है, इजी है, बहुत ही आराम से अनलॉक हो जाता है, क्या ही दिक्कत उधर देगा। इन दी एंड बात आ जाती है कैमरास की। अब देखो यार, जब मैंने इसको फर्स्ट टाइम अनबॉक्स किया था ना तो इतना अच्छा कैमरा नहीं था, लेकिन उसके बाद जो अपडेट उन्होंने प्रोवाइड करी है, कैमरा बहुत ही सही इंप्रूव हो गया है। पहले तो बैक में आपको 64 मेगापिक्सल का मेन है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, दो ही मेगापिक्सल वाले मैक्रो आपको देखने को मिल जाते हैं यूजलेस, और फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। और सबसे पहली चीज ten eighty P thirty F P S से ऊपर आप वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते हो, तो ये लिमिटेशन आपको थोड़ी सी मिलेगी। अब यहाँ पे अगर मैं मेन सेंसर की बात करूं तो यार लिटरली मैं शॉक हूं इस टाइम यार, जो डायनेमिक रेंज है या मैं कहूं जो एचडीआर प्रोसेसिंग है पोको की बहुत ही अच्छी हो चुकी है। हर कंडीशन में, चाहे मैं इंडोर्स की बात करूं या आउटडोर्स की बात करूं, डिटेल्स वगैरह काफी अच्छी से निकाल के देता है। जो स्किन टोन है उसको बहुत अच्छी से रिटेन करके रखता है। मैं इतना कह सकता हूं कि फर्स्ट टाइम मुझे ऐसा लग रहा है कि पोको का स्मार्टफोन में जिसमें कैमरा बहुत ही सही आपको देखने को मिल जाए। तो I think यार चाहे इंडोर हो आउटडोर हो, आपको हर लाइटिंग कंडीशन में एक अच्छा शॉट यहां पे निकाल के दे रहा है। इस पोको स्मार्टफोन में मैं कहूंगा बहुत ही सही काम किया हुआ है। ओवरऑल मुझे बहुत ही बेटर लगा है। इवन अल्ट्रा वाइड भी आपको अच्छा सा देखने को मिल जाएगा, डिसेंट से आपको यहाँ पे डिटेल्स देखने को मिल जाती है, कलर्स वगैरह भी काफी बेटर आपको देखने को मिलेगा। बाकी तो छूते नहीं है, लेकिन 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। यहाँ पे यार देखो कुछ लाइटिंग कंडीशन में तो बहुत ही सही फोटोज आ जाती है, चाहे आउटडोर की मैं बात करूं ठीक आपको देखने को मिल जाएगा, कलर्स वगैरह भी यहाँ पे काफी अच्छे से फेस में रिटेन करके रखे हैं। इंडोर्स में भी डिटेल्स बहुत ही सही निकल के आती है, लेकिन कुछ कंडीशन में ऐसा लगता है मुझे कि यार थोड़ा सा कॉन्ट्रास्टी फेस में अलग से बना देता है, वो चीज I think थोड़ी सी फिक्स यहाँ पे करनी चाहिए, लेकिन बहुत ही मिनिमल है, ऐसा नहीं है कि हर टाइम ऐसा करता हूं, लेकिन कुछ जगह पे आपको वो थोड़ा सा देखने को मिलेगा। मे बी वो अपडेट द्वारा थोड़ा सा फिक्स कर दिया जाए। लेकिन अभी अगर आप पूछोगे पंद्रह हजार रुपए के अंदर तो I think यार ये पोको का स्मार्टफोन आपको फोटोज वगैरह मेरे हिसाब से पंद्रह हजार में सबसे बेस्ट फिलहाल के निकाल के देता है। अगर आप कैमरा सेटअप ओवरऑल भी निकाल के देखोगे तो वो चीज मुझे इसकी काफी ज्यादा सही लगी है। ओवरऑल देखो, अगर वो बहुत ही सिंपली मैं बताना चाहूंगा कि अगर आप पंद्रह हजार रुपए के अंदर कोई फोन ढूंढ रहे हो, फाइव जी आपके प्रायोरिटी में एकदम टॉप पे नहीं है और फोर जी वाला स्मार्टफोन आप ले सकते हो, तो I can say कि यार पंद्रह हजार रुपए के अंदर आपको ये डील बहुत सही देखने को मिलती है। सबसे पहले तो यार इन हैंड फील वगैरह भी काफी सही है, बिल्ड के हिसाब से डिजाइन तो मुझे लगता ही मस्त है। डिस्प्ले जो है ना काफी क्रिस्प है, एंड उसी के अलावा जो कैमरास वगैरह की क्वालिटी फिलहाल पोको यहाँ पे दे रहा है, I think आपको पंद्रह हजार रुपए में फिर से मैं कहूंगा बेस्ट एक देखने के लिए मिल जाती है। ओवरऑल फोन मुझे काफी सही लगा है, ऐसा कोई मेजर इशू भी इसके अंदर नहीं देखने को मिला है।
इतना वार्निंग जरूर से दूंगा कि देखो जो फोन आपको मिल रहा है अपडेट वगैरह ना करो तो पोको का काफी सही रहता है। अपडेट करने के बाद दिक्कत वगैरह आ जाती है, अब इसमें आएगी नहीं आएगी वो तो मैं आपको बताता रहूंगा, लेकिन फिलहाल तो नहीं है। तो इतना मैं कह सकता हूं कि आप अभी आराम से इसको खरीद सकते हो पंद्रह हजार रुपए के अंदर। फिलहाल के लिए मुझे बहुत ही सही लगा है, अभी मेरे पास है, यूज करता रहूंगा और दूसरे स्मार्टफोन से कंपेयर भी करूंगा। तो फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही। आपको अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर से करना। मिलूंगा नई वीडियो के साथ। Till then take care, bye bye, see you in next video.